इनको तो एक परिवार के सिवाय कुछ दिखता ही नहीं है। आप मुझे बताइए, आदिवासियों की यूनिवर्सिटी बने, उस पर नाम किसका होना चाहिए? क्या वो नामदार के परिवार का ही होना चाहिए क्या? ना एक ही परिवार का होना चाहिए क्या? हमने 2016 में 2016 में जनजातीय विश्वविद्यालय का नाम हमारे किसी नेता के नाम पर नहीं किया, हमारे किसी परिवारजन के नाम पर नहीं किया, हमारे माता-पिता के नाम पर नहीं किया। अगर हमने जनजातीय विश्वविद्यालय का नाम किया तो गोविंद गुरु के नाम पर किया। मेरे भाइयों बहनों, ये हमारी सोच है, उनके लिए उनके परिवार से आगे कोई सोच नहीं है। आप मुझे बताइए, ये हमारा बांसवाड़ा, भूतपूर्व मुख्यमंत्री, उनकी ये कर्मभूमि, क्या आज भी हरिदेव जोशी को याद करते हैं कि नहीं करते हैं? हरिदेव जोशी के काम को लोग याद करते हैं कि नहीं करते हैं? क्या कारण है इस परिवार ने उनको भी भुला दिया, उनको भी लोगों की स्मृति से निकाल दिया। कांग्रेस पार्टी में एक परिवार के सिवाय कोई नहीं चलता है भाइयों। आप मुझे बताइए, मोहनलाल सुखाड़िया दिग्गज नेता के थे कि नहीं थे? अरे राजस्थान में ऐसे ऐसे लोग पैदा हुए कांग्रेस में भी जो कभी प्रधानमंत्री बन सकते थे, लेकिन उन्होंने अगर सर उठाया तो इस परिवार ने सर को ही अलग कर दिया, सत्ता से अलग कर दिया, उनको नीचा कर दिया। भाइयों बहनों, यही उनके कारनामे चले हैं। और इसलिए भाइयों बहनों, कांग्रेस के लिए, कांग्रेस ऐसी सिकुड़ गई है, ऐसी सिकुड़ गई है, वो एक परिवार की पार्टी बन गई है, एक नामदार की पार्टी बन गई है। और कांग्रेस का तो उसूल है कि सबसे पहले नामदार, फिर नामदार का परिवार, उसके बाद परिवार के दरबारी, उसके बाद वोट बैंक के ठेकेदार, उसके बाद जातिवाद, उसके बाद देश उनको याद आता है। भाइयों बहनों, हमारे लिए तो दल से बड़ा देश है। भारत माता की जय, यही हमारा सपना है, यही हमारा इरादा है। फैमिली फर्स्ट, पीपल लास्ट, ये कांग्रेस का रवैया रहा है।